वो बोला कि लोकल में गूम रहे थे गहां फिर अमने उनको बताई कि भाई हम तो गुड़गाओं जा के उल्टे आया हैं बोले भाई साब कमाली हो गया तो आप इतनी दूर तक गूमा है और क्या लोग है उन्होंने भाई ये बात करे उसी में पूरे हो गया गाड़ी पसू पर उस टाइम पर मैं इतना यूट्यूब चलाता नहीं था है मैंने इतनी वीडियो नहीं बनाई थी आज भाई ओन वीडियो मेलब वीडियो आज हम पूरी शूट करेंगे आज हम इसका माइले स्ट करने वाले हैं ये हुन्ड़ी वर्ना 2020 फ्रवरी मोडल है 1.6 यारी 1660 है हम इसको बिल्कुल फुल टैंक कराएंगे आला कि भाई हमारा वीडियो शूट करेंगे का ही प्लाइन है प्लाइन हम जाते रहते हैं आला कि मैं पर्सों भी गया हुआ था बाई दो आर का साइड तो तब भी मैं इन इतना नहीं सोचा पर मेरी हूँ था मैं चलो आज जब मैं अक्यला नहीं जारा भाई मेरे साथ मेरे दोस्त जा रहे हैं इनको आप जानती होगे करते हुए को और भाई एक बार है ना थोड़ी दिन पहले इंस्टाग्राम पर लाइव रखे तो वापे ने क्या कमेंट करका दा आप दोनों सगे भाई हो क्या अभाई वोले आप पांट साल की दोस्ती है तो ओ टाइम वेस्ट ना करते हुए अब हम इसका टैंक फुल कराने वाले टैंक फुल कराके हम जो है गुड़गां जाएंगे और कौन से रूट से जाएंगी वह बता देता हूं पहले में जाता था मैने फोर्चुनर का माइलेश टेस्ट करा था तो उसमें उससे पहले भी मैंने एक दो वीडियो बनाई है माइलेश टेस्ट की फिर है ना हम जाते थे जजजर वाले जो बादली फरूखनकर वाला रास्ता आता है वहां से जाते थे भाई अब वो रास्ता मेरे को इतना साफ नहीं लगता साफ मतलब भाई एक तो उसमें ब्रेकर बहुत हैं गडडे बडडे बहुत हैं रास्ता खराब है मजा नहीं आता फिर भाई मैंने जहां पर हमको जाना होता है सेक्टर 75 में स्टूरद स्कूल के पास वह जो है केमपी कुंडली मानिसर एक्सप्रेस वे डिटेल में वह क्या चीज़ मैंने फॉर्चुनर के मैंलेस टेस्ट में बना रखे वीडियो अगर आपने नहीं देखिए तो आप चैनल पर जाके देख सकते हो पराई बटन ना रखा होगा तो वहां से जाते हैं एक तो पूरा एक्सप्रेस हुए है उस पर भगा लो कुछ कर लो हाला कि हम बगाने के बिल्कुल चोकिन नहीं हम हमेशा भाई 80 90 80 90 ऐसे जाते हैं आज भी जो मैंना अपनी स्पीड पहले बता देता हूं वैसे तो में बीच-बीच में बना के आपको दिखाता रहूंगा हमारी स्पीड भाई 80 85 90 रहेगी 90 की स्पीड रहेगी वाई 90 की स्पीड में चलेंगे अराम से और कोई हमको जल् कि जो मारा सिव भी जर्नी में ओन रहने वाला है तो भाई मैं तो हमेशा यह दिल्ली रोड है हारो तक मैं यहीं पर वाला पेट्रूल पुंप है न इसी पर ही मैं हमेशा टेंग फुल कराता हूं लगाडी में डिजल दलवाता हूं यूं होता है न कल खी बाहर जाना है तो तो भी 300 की रेंज शो कर रहा है यह एक तरह से यह मान लो 49% टैंक है अभी मिला 49% फ्यूल है और यह अभी ओटो वालाम से भी पहले बड़े तेज हो रही हो अपना इंट्रोड़क्शन देना चाहोगे आप जूरत मिया बाई आपके जानते हैं सब जानते हैं चलो भाई बड़िया है ऐसी जानना चाहिए टाइम हो रखा भाई अभी सुबह की 11 बद रखे हैं 87.14 का रेट चल रहा है तब फुल कराने लग रहे हैं हम यह और मैं एक बार है नहीं इसकी जितनी भी हैं इसको मैं जीरो कर देता हूं बिलकुल इसको बिलकुल जीरो कर दिया भाई तो हमको बिलकुल accurate पता चल जाएगा हम कितने किलो मेंटर में चल रहे हैं और फिर आने के बाद वापस वापस हम यहीं सी टैंक फूल करा लेंगे अगर हम टाइम पर आ जाते हैं वैसे तो वह हम टाइम पर आई जाएंगे मेरी हिसाब से देखेंगे कि क्या M.I.D.B. इसकी सही शो होती है टेंक फुल हो चुछा ओटो कट चोपी सो पचास रुपे गा पत्ची सो रुपे कट कोई ना कार्ड है कार्ड है और खुल करता है लगाओ इससे पेंट करता हो ना तो इसकाउंट करते हैं यहां पर ने देख लिया मैंने अपने पहले भी चैनल पे टैंक माइलिस टेस्ट करें ना उसमें भी मैंने यह दिखाया था सर्फ इसी पेट्रोल पंप पे यह होता है तो अगर भाई कोई रहा हो या रहता हो उसको अगर इस बात का नहीं पता हो तो भाई अपना कार्ड से यहां पिमेंट करना डिसक मूड़ना था तो अभी तदगाड़ी चलिए 30 किलोमेटर और माइलेज दे रही है 25.3 की और हम ठीक स्पीड बाई बढ़िया और इस ACP ओन है और 24.25.4 की मैले जिसमां बीच में अब तोल पे भी रुके हुए थे तोल पे रुके थे भाई अब यहां से हम लेफ्ट चड़ कि अब बाई जासे यह फैमिली पूरी हाईवे बे खड़ी है और मेरे खाल से कोई शादी आज भाई साय है मेरे खाल से तक डामला बहुत शादिया है और यह बिल्कुल हाईवे एक्स्प्रेस वे के बीच में खड़े हैं भाई पर चोटे-चोटे बच्चे भी देज में बीच में आरे हैं भाई एक्सप्रेस वे बाई यहां पर 120 की तो स्पीड लिमिट है तो कुछ भी मनों हो सकती है तो वह अगर कोई ऐसे बीच में ऐसे तो मत खड़ा है अगर एरब उनको तम रोक के क्या ही बोलते वाई पर अपना वह तो अंडरस्टेंडिंग कुदी 95 सेट कर देता हूं कुरूज पर लगा देता हूं इसको नाइंटी वन नाइंटी इस पर लगा देता हूं भाई मैं और अभी माइलेज दिख रही है यह 24.5 की तेमल बिल्कुल भाई हम ऐसा नहीं है कि हम माइलेज निकालने के लिए बिल्कुल स्लो चल रहे है बाई यह न 90, 80, 90 है निकालने कालने के लिए फिल्कुल थीग है यह बाई है कि होती है 80 से लेगे 95 बिल्कुल थीग है आँ कोई अई ब controlar यह देखो बाई यहां तो एकसिधंट इंप 11 जो रहा है हैं एमज्डेंस भी आर रखी है यह देखो अटेखो बाई परन्फेस पशिधंट ऊ दौठच वर था रहा है यह और यह तो नंट एड़ा यह देखो गया प्ली एमज्दस भी पुला रखिह स्लिद वे आथोरिटी वाले भी आ रखे दे यह अर्व पर बीच बीच में बीस में यह इसा नी गह रहा कि यहां पर इनोंने बना भी रखी है जगह की थोड़ा साइड में जले जा लिजा। रोड़ से थोड़ा ही साड़े ज़िए नहीं तो थोड़ा अगर रूख ना तो शाइड में रुक जाओ परि जो बिल्कुल हाइवे के बीच में रुकते ना बई यह बिल्कुल भी सेफ नहीं है हाइवे पैसी चलते जलते हैं अब हमने ब्रेक ले लिए हैं और माइली जे शो कर रहा है 29.4 की और अम बड़ीया स्पीड से आये ना बड़ीया स्पीड से आये हैं हो सकती है भाई अब हम यहां से उतर लेंगे मानना पड़ेगा यार वर्ना लाटी दे रही है ती इसके अबरेज है देख लो भाई और यह जब है जब हमने 95 पे 90 पैसे क्रूस पर लगा के आये हैं खहीं हम बीच में नी रुके अराम से आये हैं भाई और भाई यह माईली यहां पर अपनी फास्ट आइगा भाई यहां पर पहले देख दे थे वहां से स्लिप देते थे यहां पर हमें 40 रुपे का कुछ लगता था नहीं है प्रोप तो फास्ट आइक में सी कड़ जाता है अपने आप अब यह गिर एगा नीचे और गिरिया वह एसे इसको भागना विडियो शूट करनेगा किस के पास जा रहे हैं माच कौन को ना रहे हैं तो बहुत हैं जा दोस्तों होगा हम मिलती रहते हैं साथ मैं तो यह हम अपने दिली जैपुर अचरिया थे सब्सक्राइब आरष इस थे सैंदोनाय है उंसाँ आगाड़ आफि अना थकाड़ कि टी तर्स हुख अधिकền ओी पैस उससी तुच्छ किनग को फ्लिवि काड़ गार्त है अवे रहार रखकिती है युनीक सा गलर है अब 29.2 की मालेज शो कर रही है यह तो 80 अल्मोस्ट 80 ग्लोमेटर चल चुके हैं भाई हम क्या लग रहा है हमारी ओरोल कितने की देदेगी है भाई 30 की देदेना तो बहुत अपने आप में तो भाई हमारी जो लोकेशन होती है मैं चलो बताई तो महारा सेक्टर 75 है भाई है M3M कॉर्नर वॉक अभी दिखाते हैं ट्रक वालों को जाना जाते हैं यह है इसके बिल्कुल साइड वाली रोड में और अभी हमने टोटल गाड़ी चलाई है 97 किलोमेटर 28.5 की मालेज निकल अधिकल के जान पर यहां केशन कारे है कैसे हो बाई बाईद गर्या पताओ गाई अवर यू ओल गूड कैसे हो बाई हम पीच्छे करके चलानिया में से च्छलाने यह इसको ट्यून कर लिए तो इसमें दो चार्सी तोड़ लगवाल हो ना सबस मैं सोज रहेग उन चंप उ इसका सबसे बड़ा नेगी टिए फस लिया होगे तो बाई अपनी ड्रैगरेस शुरू हो चुकी है क्रेटा और वर्ना कि हमने पहले कर रखी दी ड्रैगरेस तो प्रथम भाई को इबर वापस शूट करनी थी तो हम तो यह वाली वीडियो शूट नहीं करें क्योंकि भाई हम हम आर सारा काम हो चुका है काफी विडियो प्लोग आज का आज हम मायलेगी तेस कर रहे है तो हमने सोचरा लोग में कर देесяगीर निभूं निसनलगा के निए किटी कि बल्यु कुणरे सो क्यों सुक्तिरों शूट रखे क् 1917 प्र मिलीज निग्ड है ठाया इस बार से तो एं हम तो मेरे साथ में है तो तो मेरे साथ में है यह गाड़ी चल चुकी है 115 किलोमेटर 18.1 कि माइल शो कर रही है तो जैसा भी होगा भाई वह तो आपको पता चल जाएगा अब हम वापस जो यहां से निकल रहे हैं के एंप पे चड़ते हैं उस साइड से हम आने लग रहे थे तो हमें हुआ से आगे कट से लेना था जाम इतना था में आगे बेज दिया पुलिस वालोंने कि आगे से गूम किया और आगे का चकर दा 10 किलोमेटर का तो अपनी 148 चलिए पूरा जाम था भाई कहीं भी कोई कट नहीं मिले एक मुश्किल स कट लिक आगे बहुत बीड थी बहुत जादा ट्रेफिक ता तो यू मालो आवरिज का तुम आपर सोची नहीं सकते क्यों यूँ ही चलिया तो अब यहां से बर ऐसे अंदर लेकी उटन लेके हम केंपी पे चड़ जाएंगे केंपी तो फिर कोई जाम है ही नी भाई अराम अब अब अपना की मपी चड़ते हैं सिदा अब हुआ कि अब है हुआ है यहां पर हम ट्रेफिक ब्रॉप फिर से ब्स चुगी छोगी रॉटक में इंट्री होते ही डिटन टूट रख है विलाग बढलाब कुई बार से रॉटक आए थो प्रॉटक शुची आए नहीं व है एंट्रेंस से ही लोग देखते कि सिटी कैसी है और एंट्रेंस ही ऐसी है भई बिल्कुल खराब जी मला रोड ही नहीं है डाइवर्जन कर रखा ये दो तीन महीन दो महीनों से तो मिनिममम दो क्या तीन-चार महीने हो चुके भई ये भई या भई छिडा ही रहता है कुछमा क ये तो है भई कितनी दूर हो रखे हैं मैं लोग कुछ भी नहीं दिख रहा है कि 623 की मैलेज शो कर रहा है ये गाड़ी चली अपनी 218 किलोमेटर 21.6 की ये शो कर रहा है आप ही खोलता हूं फुल कर दो देखते हैं भई कितने में फुल होता है टेंक हमने तो कह दिया भई क फुल का दो पिष्स इक का दो बता हो वहां यह जो यह जहीं भम्या घरिया धिकूल कि जसेंटिव कर मां कितने इतने हो भी कि जल्दी मुलोग को कि पड़ दो दैघ्ज फ्जेशुर के9 के के 100 अभाए पे यहना María सेरा बंस जूढे किरना निगेडुट के दोपना थे फित कर दे annoy गुत सब्धार नहीं घूट सुधीच कर दोटीन अउन 해्यum अजयरेस आरो को सुदूआ गूसरी करेशा नी लोन, बाइधिश रादे यहं तो एक से केंड मैं करता हूं बाइक पॉंटी- एट डॉमेटर चलिए गॉट्ई-अ मापकर 1 नीक चलिया लिटर divided by कितना लीटर डला है 11 लीटर कर दे तू 20.7 20.7 की मैलेज निकलिए भई एक सेकेंड पिन बर लेता 228.2 divided by 10.33 22.09 की निकल रही है 20 की 10.33 लीटर डला है एक यार तो माड़े के रहनी होगे यह देख लो अब हम कैलकुलेटर से करते हैं तो यह देख लो 900 रुपे का डीजल डला है 8.93 यह मले डिसकाउंट होता है तो 900 रुपे के डीजल में हम 228 किलोमेटर गाड़ी गूम आई है इसमें दिखार है 21.6 पर एक्चुल जो है 22.09 रही है टोटल जो है अपना 900 रुपे का डीजल है 10.33 लीटर्स तो इससे बढ़िया क्या और भाई ओटो कट है नो 785 पे हो गया था वैसे पर भाई ने 900 डाल दिया मैं चलो कोईरी 900 का देखते हैं अब यह 889 की रेंज हो रही है और भाई हमने बिलकुल है ना यू मान लोग खेच के भी रखिये गाड़ी आपने चैनल पे दिख्योंगी बहुत बिगती है गाड़ी आर्पेम उपर जाता है अब मेरे को वैसे पता तो चला कि अगर मैं गुड़गा हो जाता हूं तो मेरा इतने का डीजल लग बग लग जाता है भाई मोज मज़े आगे भाई आप कमेंट्स में उता ना आपने अपनी कितनी निकाल ली है और यहां तक वीडियो देखी तो इसको लाइक कर देना चैनल को कर देना सब्सक्राइब मिलते हैं आप से एक ऐसी यह 21.6 मतलब यह थोड़ी कमी दिखा रहा है इसमें 21.6 दिखा रहा है यह मतलब मिली M.I.D. पूरा थोड़ी उपड़ी आई है उपड़ी है उपड़ी है से एक्चल में 889 की रेंज भाई नुसर रुपय में 21.6 क्लोमेटर रहा है तो 230 क्लोमेटर गूमा है बहुत हो गया रही तो रेस भी बहुत हो गया बहुत हो गया और मुल यह जो भाई डाल रहे थे यह भाई यह कुश होगा नौले वर्ना जैसे का डीत नी बोले भाई डीजल गाडी आप इतनी दूर तक गूमा है और क्या लोग है उन्होंने भाई यह बात के उसी भी पूरे हो गया गाडी वसूल है तो अपनी वर्ना की माईलिस टेस्ट हमने करी दी भाई फाइनली